तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो bmcm का teaser दोस्तों आप लोगों ने देख लिया होगा, लेकिन आप लोगों ने वो नहीं देखा जो हमने देखा है। दोस्तों मैंने इस teaser को बहुत ही कम स्पीड में करके वो वो चीज़ें देख ली हैं और देखने के बाद में भाई मैं एकदम से सरप्राइज़ हो चुका हूं कि एक्चुअली में इन्होंने दिखा क्या दिया है और आप लोगों ने ये चीज़ डिटेल में नहीं देखी होगी, क्योंकि बहुत ही स्पीड में चीज़ें आगे बढ़ रही हैं और मैंने जो देखा है वो यहाँ पे आप लोग बस सुन लीजिए। आप लोगों का जो एक लेवल है ना वो 10 गुना 20 गुना 30 गुना और बढ़ जाएगा, कसम से बोलता हूँ बढ़ जाएगा। बस ये वीडियो को पूरा देख लेना, समझ लेना कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, teaser स्टार्ट होता है एक बहुत ही बड़े सीन से, यानी कि आपको देखने को मिलेगा बहुत ही बड़ा स्केल है, कुछ ऐसा सीन है। देखिए यहाँ पे जीप्स जा रही हैं और जीप्स ये कौन सी हैं, आर्मी ऑफिसर्स की जीप्स हैं। और अंदर का एक सीन है जिसमें आर्मी ऑफिसर्स बहुत सारे बैठे हैं और ये बिल्कुल ही शांत बैठे हैं, बिल्कुल ही मायूस बैठे हैं, एकदम से टेंशन से फ्री बैठे हैं, जैसे इनको कोई टेंशन ही ना हो। और इन लोगों को बेचारों को नहीं पता है कि कुछ ही देर में इन लोगों के ऊपर एक हमला होने वाला है और वो भी बड़ा ही भयंकर। अचानक से दोस्तों एक बूम से गाड़ी उड़ती है जो कि एक धमाका होता है, पूरी की पूरी आर्मी जो जीप होती है वो उड़ जाती है। और फिर अचानक से जितनी भी गाड़ियां होती हैं उन्हें चारों तरफ से हेलीकॉप्टर से घेर लिया जाता है एंड भाई साहब गोलियों की बारिश यहाँ पे होने लग जाती है। अब यहाँ पे दोस्तों एक बात और है कि pruthwiraj सुकुमारन यहाँ पे आर्मी ऑफिसर्स को ही क्यों निशाना बना रहे हैं, आम लोगों को भी तो मार सकते थे। जब ये कह रहे हैं कि हमें हिंदुस्तान को झुकाना है तो वो आम लोगों को भी मार सकते थे, लेकिन इन्होंने आर्मी ऑफिसर्स को ही क्यों मारा? उसकी वजह यह है कि कहीं ना कहीं जो pruthwiraj सुकुमारन का कैरेक्टर है वो एक ऐसी चीज़ हासिल करना चाहता है जिससे एक रोबोटिक एक्टिवेट हो जाए। और ये जो सारी आर्मी ऑफिसर्स की जीप है ये एक ऐसी जगह पे जा रही हैं जहाँ पे एक ऐसी चीज़ सेव है जो कि सरकार के पास है, यानी कि इंडियन गवर्नमेंट के, जिसको हासिल करने से कोई भी यहाँ पे तबाही मचा सकता है। यानी कि pruthwiraj सुकुमारन के हाथ में अगर वो सीडी, चिप या कुछ भी ऐसी चीज़ आ जाए तो वो रोबोट को इस तरीके से शैतानियत के रूप में हिंदुस्तान के ऊपर हावी कर सकता है जिसको रोकना नामुमकिन हो जाए। तो इसी वजह से यहाँ पे pruthwiraj सुकुमारन इन लोगों पे हमला करते हैं और I think so वो कामयाब भी हो जाते हैं। अगले सीन में आपको 4-5 गाड़ियाँ जाती हुई दिखेंगी और यहाँ पे दोस्तों एक हेडक्वार्टर्स दिखाया जा रहा है और वो अंदर से कुछ ऐसा है जैसे कि लेबोरेटरी, रोबोटिक लेबोरेटरी यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को देखने को मिल रही होगी, जहाँ पे pruthwiraj सुकुमारन की पूरी लैब है और वो यहाँ पे अपने रोबोट को, अपने ह्यूमन रोबोट को यहाँ पे एक्टिवेट कर रहे हैं। एंड लेबोरेटरी के अंदर का सीन है कि ये लोग जा रहे हैं एंड एक है जो लंबे बाल वाला एक बंदा है जिसका चेहरा साफ साफ नहीं यहाँ पे देख पा रहा है, जिसने मास्क लगाया हुआ है एंड उसकी आंख भी थोड़ी सी एक है dragon type. And next scene में कुछ आर्मी ऑफिसर्स हैं और उनके सामने एक जनरल खड़े हैं और उस शख्स को पीछे से देख के भाई कुछ ऐसा लग रहा है कि pruthwiraj सुकुमारन है। देखो फ्रंट इन्होंने नहीं दिखाया, बैक दिखाई है, बैक से पूरा यहाँ पे जाहिर होता है कि ये pruthwiraj सुकुमारन है। अब इस सीन को देख के दोस्तों एक वाइब ये आ रही है कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि pruthwiraj सुकुमारन खुद भी एक इंडियन आर्मी ऑफिसर हो और कहीं ना कहीं उनके साथ कुछ ऐसी घटना घटी हो जिसकी वजह से वो बागी बन गए हों और कहीं ना कहीं उनके हाथ में एक ऐसी चीज़ लग गई हो जिसको देख लिया हो किसी बड़े ऑफिसर ने और उनको कोर्ट मार्शल कर दिया हो। और फिर उसके बाद में एंट्री होती है हमारे akshay kumar एंड tiger shroff की, जो कि खुद भी एक आर्मी ऑफिसर्स हैं एंड देश के लिए मर मिटने को तैयार हैं। यानी कि उन्हें इंडियन गवर्नमेंट जानती है कि भाई ये लोग ऐसे हैं, यानी कि ये दोनों जो कि देश के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, मार भी सकते हैं एंड मर भी सकते हैं। एंड नेक्स्ट सीन में दोस्तों पता चलता है कि ये दोनों ही बहुत बड़े बड़े मिशन पे जाते हैं। एंड आपने ये सीन देखा होगा, ये मुझे इस्तानबुल का सीन लग रहा है क्योंकि ali abbas zafar भाई इस्तानबुल को बहुत ही ज़्यादा प्रेम करते हैं और मुझे उम्मीद है कि इन्होंने ये सीन इस्तानबुल में ही शूट किया है। देखो आर्मी ऑफिसर्स के ये दोनों ऑफिसर्स आर्मी के सारे बड़े बड़े मिशन पूरे करते हैं। एंड यहाँ पे दोस्तों एक बात जो कि काफ़ी गहरी बात है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आर्मी ऑफिसर्स की नज़रों में ये दोनों ज़िंदा हैं, लेकिन आर्मी ऑफिसर्स के अलावा जो मेन मेन ऑफिसर्स हैं, यानी कि जो इनको जो इनको मैनेज करते हैं इन दोनों को, akshay kumar एंड tiger shroff के, इनके अलावा बाकी सबकी नज़रों में ये दोनों मर चुके हैं। फिर हम आगे देखते हैं कि ये दोनों एक ऐसी जगह पे खड़े हैं जहाँ पे एक लेबोरेटरी का, यानी कि रोबोटिक लेबोरेटरी का एक सीवर टैंक है, जो चीज़ हमने ऑलरेडी पहले देख चुकी है, जो ग्लिम्स आया था यहाँ पे tiger shroff एंड akshay kumar दोनों लड़ते हैं, इसका पहला फर्स्ट लुक आया था, ये मुझे वहाँ का सीन लग रहा है। और ये सीन वही है जो pruthwiraj सुकुमारन की जो एक रोबोटिक लेबोरेटरी है, ये वो सीन है। हो सकता है कि ये दोनों यहाँ से इस लेबोरेटरी में घुसने की कोशिश कर रहे हैं एंड यहाँ पे फाइट कर रहे हैं। और फिर आगे बाइक का बहुत ही ह्यूज लेवल चेजिंग सीक्वेंस है जो कि teaser के क्लाइमेट को और भी ज़्यादा अपर लेवल पे पहुंचा देता है। एंड यहाँ पे दोस्तों लास्ट में दोनों ही बंदे यानी कि akshay kumar एंड tiger shroff ये सोचते हैं कि भाई हमने मिशन को पा लिया है और हम जीत चुके हैं। लेकिन दोस्तों वो जो लंबे बाल वाला बंदा है वो एक्चुअली में कौन है, क्या है एंड वो क्या कर रहा है, ये अभी इन लोगों को नहीं पता। I think so picture अभी बाकी है मेरे दोस्त, पिक्चर अभी ख़त्म नहीं हुई है। यानी कि दोस्तों इस हिसाब से मुझे लगता है कि bmcm 2 भी आगे आ सकती है, क्योंकि इन्होंने लास्ट में कुछ ऐसी चीज़ रख दी है जो teaser को यहाँ पे दर्शा रही है कि भाई ये चीज़ कहाँ जा रही है। फिलहाल तो देखो यहाँ पे pruthwiraj सुकुमारन एंड वो लंबे बाल वाला जो कैरेक्टर है वो मुझे दोनों एक ही लग रहे हैं। कहीं ना कहीं यहाँ पे जो pruthwiraj सुकुमारन है जो कि भाई अपना एक लुक धारण कर तो लिया है, लेकिन वो हुआ कैसे? हो सकता है कि उन्होंने अपना जो एक एक्सपेरिमेंट है ख़ुद पे किया हो और उसकी वजह से उनका जो चेहरा है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे बिगड़ गया हो और इसी वजह से वो मास्क लगा के घूम रहे हो। क्योंकि जब आर्मी ऑफिसर्स के जब वो खड़े हैं जनरल के अपने एक लेवल पे, उसके अलावा फिर बाद में हमें कहीं पर भी इसका pruthwiraj सुकुमारन का चेहरा नहीं दिखा है, सिर्फ उस लंबे बाल वाले बंदे के अलावा। हो सकता है मे बी मे बी कि उन्होंने अपना लुक चेंज कर लिया हो, एक मास्क लगा लिया हो, क्योंकि फ्रंट से उस बंदे को नहीं दिखाया गया है। और अगर फ्रंट से ये लोग इसमें रिवील कर देंगे तो यहाँ पे पब्लिक ऑलरेडी समझ जाएगी। तो फिलहाल दोस्तों आपको यहाँ पे डिटेल में कुछ ना कुछ चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। फिर भी अगर कुछ दिक्कत है तो नीचे कॉमेंट में आप पूछ सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले किसी वीडियो में। And and thanks for watching.